Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपको बहुत ही सिंपल और बहुत ही सुंदर सा boat neck blouse designs बनाना बताऊंगी। तो डिज़ाइंस बनाने से पहले हम बैक पार्ट की कटिंग करेंगे बोट नेक के मेज़रमेंट के हिसाब से। तो देखिए, लाइनिंग पीस को डबल फोल्ड करके बिछा लिया है। ब्लाउज की टोटल लेंथ है थर्टीन इंच, तो वन इंच प्लस करके हमने फोर्टीन इंच पर लेंथ की मार्किंग की है। अब यहाँ से हमारे शोल्डर का मेज़रमेंट है फोर्टीन इंच, तो हाफ करके हमने सेवन इंच पर शोल्डर की मार्किंग की है। आपके जो भी शोल्डर का मेज़रमेंट है उसका हाफ करके मार्किंग करनी है। सिक्स इंच पर आर्म होल के लिए मार्क करेंगे। अब जो आर्म होल वाली लाइन है इसे ज़ीरो पॉइंट सेवन इंच इतना अंदर की साइड में तिरछा कर लेंगे। अब हम सीने के फोर्थ पार्ट की मार्किंग करेंगे और टू इंच एक्स्ट्रा मार्जिन के लिए रखेंगे। तो इस टाइप से आपके जो भी बॉडी मेज़रमेंट है उस हिसाब से बैक पार्ट की कटिंग करनी है। यहाँ पर आपको बोट नेक में शोल्डर की चौड़ाई ज़्यादा रखनी होती है। जो भी आपके शोल्डर का मेज़रमेंट है उसका हाफ करके शोल्डर की मार्किंग करनी है। तो इस टाइप से हमारे बैक पार्ट की मार्किंग हो गई है। अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। देखिए, अब नेक के लिए हम फोर इंच पर मार्क करेंगे और इस टाइप से नीचे तक फोर फोर इंच पर मार्क करते हुए एक सीधी लाइन बना देंगे। अब ऊपर हम बोट नेक के लिए टू इंच या टू पॉइंट फाइव इंच पर मार्क कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर टू पॉइंट फाइव इंच पर मार्किंग की है बोट नेक के लिए। आप यहाँ पर बोट नेक की अगर लंबाई कम रखनी है तो टू इंच पर कर सकते हो और अगर लंबाई ज़्यादा रखनी है तो थ्री इंच पर भी कर सकते हो। इस टाइप से चौकोर बॉक्स बना लेंगे और बोट नेक का शेप बना देंगे। अब इस लाइन से नीचे 1.5 इंच पर एक मार्किंग और करेंगे और यहाँ पर भी सीधी लाइन बना देंगे। अब आपको जो भी नेक की लंबाई रखनी है वह मार्किंग कर लीजिए और एक लाइन यहाँ पर भी बना देनी है। अब इन्हीं निशानों को हम दूसरी साइड भी गहरा कर लेंगे। तो इस टाइप से लाइनिंग पीस को डबल फोल्ड करेंगे और दूसरी साइड भी निशानों को छाप लेंगे। ये देखिए, अब इस टाइप से इनको गहरा कर लेंगे। अब 1.5 इंच पर एक मार्किंग करेंगे। जो सेंटर पर है चौकोर बॉक्स है, इसमें हमको 1.5 इंच पर इस टाइप से लाइन बनानी है और नीचे वाले कॉर्नर में राउंड शेप बनाते हुए दूसरे कॉर्नर से मिला देना है।
अब इसी टाइप से हम जो ऊपर वाला कॉर्नर है वहाँ पर भी राउंड शेप बनाएंगे और इस वाले कॉर्नर से मिला देंगे। ये देखिए इस टाइप से कॉर्नर में हल्का सा राउंड शेप बनाना है और नीचे वाले कॉर्नर से मिला देंगे तो इस टाइप से हमारा डिज़ाइन बनाने के लिए शेप रेडी हो जाएगा। ये देखिए इस टाइप से हमने शेप रेडी कर लिया है। इसी के बराबर हम मेन फैब्रिक भी कट कर लेंगे। अब मेन फैब्रिक को सीधा रखना है और इसके ऊपर लाइनिंग पीस को पिन से अटैच कर लेंगे पहले। अब एक साइड से हम सीधी सिलाई चलाएंगे। ये देखिए एक साइड में हमको जो राउंड शेप बनाया हमने बोटने का, इस पर सिलाई नहीं चलानी है, पहले हम सीधी सिलाई चलाएंगे। तो जैसा हमने शेप की मार्किंग की है उसी मार्किंग के ऊपर सिलाई को चलाते जाना है। अब यहाँ से हम चौकोर सिलाई चलाएंगे इस टाइप से। अब दूसरी साइड हम राउंड में सिलाई लगा लेंगे। तो एक साइड सिलाई हमको राउंड में लगानी है और एक साइड सीधी सिलाई लगानी है। अब देखिए इसकी हम इस टाइप से कटिंग कर लेंगे। हाफ इंच इतना सिलाई मार्जिन के लिए रखेंगे एक्स्ट्रा। इसी टाइप से नेक की भी कटिंग कर लेंगे। पूरे नेक पर राउंड में हल्के हल्के से कट्स लगा लेंगे, जिससे यह फिनिशिंग से फोल्ड हो जाएगा और सेंटर पर कॉर्नर है वहाँ पर भी हम कट्स लगा लेंगे। अब हम लाइनिंग पीस को बैक साइड पर फोल्ड करेंगे। ये देखिए इस टाइप से पूरे नेक को फोल्ड कर लेंगे और सेंटर पर ये जो पट्टी है इसे भी अच्छे से फोल्ड करेंगे और कुछ भी नुकीली चीज़ से इसके कॉर्नर निकाल कर सेट कर लेंगे। ये देखिए इस टाइप से शेप रेडी हुआ है, इस पर प्रेस चला लेंगे। अब हम साइड में सिलाई चलाकर एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर देंगे।
अब देखिए हमने एक पट्टी कट की है 2.5 इंच चौड़ाई की और लंबाई में लिया है हमने 13 इंच। इस पट्टी को हम सेंटर से डबल फोल्ड करेंगे और हाफ इंच की गैप रखते हुए उस पर सीधी सिलाई चला लेंगे। अब सुई धागे से हम इस पट्टी को फोल्ड कर लेंगे। पट्टी को फोल्ड करने के बाद इस पर प्रेस चलाकर अच्छे से सेट कर लेना है। अब अब हम इस पट्टी के 2.5 इंच लंबाई के पीस कट कर लेंगे। तो हमको फोर पीस कट कर लेना है। अब देखिए इन पीस से हम लूप्स बनाकर रेडी करेंगे। तो इस पीस को इस टाइप से डबल फोल्ड करेंगे और कॉर्नर पर हाफ इंच इतना बाहर की साइड में रखते हुए दो पीस अटैच कर देंगे। ये देखिए दोनों कॉर्नर पर एक एक पीस अटैच कर देना है। अब जो हमने दो लूप्स बनाए हैं इन्हीं के सामने हमको मार्किंग करनी है और दूसरी साइड भी इसी तरीके से हमको दो लूप्स और बनाकर अटैच कर देना है। ये देखिए हाफ इंच इतना बाहर की साइड में रखते हुए सिलाई चलाकर अटैच कर देना है। अब हमने यहाँ पर डबल फोल्ड करके ट्वेंटी इंच लंबाई की डोरी ली है। देखिए डोरी के दोनों सिरों को ऊपर की साइड से दोनों लूप्स के अंदर डाल देंगे और अब हम यहाँ पर इसको क्रॉस बनाकर डालेंगे। उधर वाली डोरी के सिरे को हम इधर वाले लूप्स में डालेंगे और इधर वाली डोरी के सिरे को हम उधर वाले लूप्स में डालेंगे। तो यहाँ पर बीच में जो है क्रॉस बन जाएगा इनमें। ये देखिए इस टाइप से हमको क्रॉस बनाते हुए डाल लेना है। अब हम लटकन बनाकर रेडी करेंगे डोरी पर। तो लटकन बनाने के लिए आपको 3.5 इंच लंबाई और 3.5 इंच चौड़ाई के फोर पीस कट कर लेना है एक साइड डिज़ाइन बनाने के लिए। देखिए इस पीस को सेंटर से फोल्ड करेंगे और सेंटर पर डोरी को रखेंगे और फिर से फोल्ड कर देंगे और ओपन साइड पर हम सिलाई चलाकर अटैच कर लेंगे। एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट करेंगे और इसे फोल्ड कर लेंगे। अब इसके साथ हम डोरी की लंबाई रखेंगे फोर इंच और फोर इंच की लंबाई से डोरी को कट कर देंगे। ये देखिए इस टाइप से। अब इस डोरी की दूसरी साइड भी हम सेम तरीके से डिज़ाइंस बनाकर रेडी कर लेंगे।
देखिए अब हम फिर से डोरी के सिरे पर सेम तरीके से डिज़ाइन से बनाकर रेडी कर लेंगे और इस डोरी को हम ऊपर की साइड में गांठ लगाकर बांध देंगे। देखिए इनको इस टाइप से सेट कर लेंगे। सेंटर वाले डिज़ाइंस को हल्का से लंबाई बढ़ाकर रखनी है और ऊपर वाले की हल्की सी कम रखनी है और अब गांठ के नीचे हम सिलाई चला लेंगे और इसी के ऊपर हम फिर से एक डिज़ाइन और बनाकर रेडी करेंगे। ये देखिए इस टाइप से। अब इसे हम नीचे की साइड में फोल्ड कर लेंगे। तो हमने जो गांठ लगाई है वह भी इसके अंदर कवर हो जाएगी और इस टाइप से हमारा डिज़ाइन बनकर रेडी हो जाएगा। ये देखिए सेम तरीके से आपको दूसरी साइड भी डिज़ाइंस बनाकर रेडी कर लेना है। बैक पार्ट पर हम टक्स की सिलाई लगा देंगे और बॉटम पर पट्टी लगाकर फोल्ड कर लेंगे। अब देखिए इस डोरी को यहाँ पर हम डिज़ाइंस बनाते हुए बांध देंगे और इस टाइप से हमारा boat neck blouse design ready हुआ। तो फ्रेंड्स, कैसा लगा आपको आज का डिज़ाइंस? Thanks for watching.